हेलो रिवान, वेलकम टू फार्मरोक्स यूटूब चैनल, फार्मरोक्स के यूटूब एच्चू के स्टनल चैनल में आपका स्वागत है आज की वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे पीटोसीन इंजेक्शन के बारे में तो हम सिखेंगे उसके वेजिक यूट से बारे में जानेंगे किस तरह से यह मेडिकेसन अपना काम करता है, उसके डूस क्या रहते है, साड इफेक्स क्या रहती है और कौन से warning and contraindications रहेंगे तो सभी के detail study करते हैं ये lecture के अंदर और जानते है Pytosin Injection के बारे में तो expert lecture by a mercer, assistant professor and founder of PharmaRox Thank you for being PharmaRox family updated रहे है Pharma knowledge के साथ access करिये study material, test series and video lecture PharmaRox के आप उपर अब आप decision उनके treatment related lectures भी access कर पाओगे medicines related lecture PharmaRox के आप उपर access कर पाओगे और उनके PDF and PPTS भी वहाँ पे आप अच्छे से access कर पाओगे तो affordable price में ये course को access करने के लिए download करिये आप PharmaRox और access करिये ये सभी courses को PharmaRox के आप उपर तो Android user Android app download कर सकते है iPhone user app store से link आपको description box में मिल जाएगी तो सबसे पहले जानते है basic about the pitocin injection तो pitocin injection ऐसे class का medication कहा जाता है कि जिनको हम कहते है oxytosis hormones कि जिसके अंदर mainly hormones जो है वो add किया गया है और ये hormone का जो नाम है वो है oxytocin तो oxytocin injection जो है इसके अंदर main जो hormone है वो है oxytocin hormone और इसके जो manufacture आप देखो यहाँ पे तो Pfizer जो pharmaceutical इसके main manufacture है तो इसके अंदर जो hormone है इसको हम कहते है oxytocin hormone और ये medications क्या करती है stimulate करती है uterine contractions को तो ये हो गया उसका working तो main इसकी जो कोई pharmacological action है तो वो है uterine contraction करवाना तो जानते हैं अब आगे detail में तो पीटोसीन जो है उसका brand name है और salt composition जैसे मैंने आपको समझाया तो वो है oxytocin hormones उसके अंदर main salt composition है कि जिसको हम कहते है oxytocin hormone और manufacture जैसे मैंने आपको बता है कि फाइजर जो है उसको जो है वो manufacture करता है और फाइजर के बारे में जाने तो ये एक American multinational pharmaceutical company है साथोसाथ biotechnological corporation कहा जाता है और जिसका headquarters new york city के अंदर आया है और ये company जो है वो established होई थी 1849 के अंदर new york के अंदर तो ये था about the information of manufacture अब जानते है कि oxytocin क्या है सबसे पहले तो कि आपके mind में पहले ये सवाल जरूर से होना चाहिए कि what is oxytocin तो oxytocin जो है वो एक hormone है कि जिसको release करता है हमारा pituitary gland तो जब आपने हमारे brain related lectures access किया होगे तो जिस तर मैंने आपको ये समझाय था कि brain के अंदर जो है वो एक pituitary gland आई हुई है और ये gland का काम होता है अलग-अलग hormones को produce करना तो oxytocin जो हमारा hormone है वो naturally हमारे body के अंदर pituitary gland जो है वो release करती है पर कब release करती है तो specially ऐसे conditions में वो release होता है कि जब labor की condition होती है मतलब कि labor pain वगेरा start होता है या फिर child delivery के दौरान ये uterine को contraction करवाने के लिए uterus के contraction करवाने के लिए हमारी body में से release होता है साथ हो साथ जब breastfeeding का जो period होता है उस वग जो milk release होता है उसके लिए भी ये hormone का proper amount में release होना जो है वो जरूरी है तो बाजू में जो diagram है वो आप देखिए तो यहाँ पे आप देख रहे है कि जो child birth के दौरान जैसे ही जो बच्चे की moment होने start होती है delivery की तो उस वक जो head होता है बेबी का वो push होता है cervix की और कि यहाँ पे आप cervix का जो portion देख रहे है तो यहाँ पे बेबी का जो head है वो push हो रहा है तो उस दौरान जो neurons होती है वो brain के अंदर ऐसे impulses बेचती है कि जो आगे जाके pituitary gland में से oxytocin hormone को release करवाएगी अब यह hormone जब अच्छे से release होगा तो यह hormone के concentration जैसे ही blood में आएगी blood stream के अंदर जैसे ही यह hormone release होगा तो यह क्या करेगा uterus के उपर अपने pharmacological action देगा और यह hormone क्या करेगा stimulate करवाएगा uterine contraction मतलब कि uterus जो बना है तो उसके जो anatomy होती है तो उसके अंदर जो है contractions होना अब start होता है तो यह contractions के कारण जो delivery जो है वो काफी आसन हो जाती है और जो normal delivery है normal वजैनल delivery जो कहते है तो वो आसन इसे हो पाते है तो इस तरह से यह पूरी एक system है कि जैसे ही बच्चे की movement start होती है तो वो movement को detect करते है यहाँ पे रहे जो neurons है कि जैसे ही cervix के आसपास यह head push होना start होता है तो neurons जो है वो तुरंत impulses बेज देती है brain को और यह brain जो है वो stimulate होके pituitary gland को जो है वो अच्छे से activate करता है और यह pituitary gland blood stream के अंदर oxytocin को release करेगी और जैसे ही oxytocin आएगा तो uterine contractions start होगा और यह contractions के करण यह vaginal delivery जो है वो आसानी से हो पाती है तो अब functions जानते है कि oxytocin के functions क्या है हमारे body के अंदर कि child delivery के दोरान तो उसका proper amount में release होना ज़रूरी है पर उसके अलावा दूसरे कुछ एक से function है कि यह hormone जब हमारी body में secret होता है तो यह क्या करवाता है stress जो है वो हमारा remove करवाता है anxiety मतलब कि जो चिंता होती है वो दूर होती है कि जिसको enziolysis जो है वो कहा जाता है मतलब कि यह hormone अच्छे amount में समझे के body के अंदर release होता है तो आप stress free रहते है चिंता जो है वो कम हो जाती है तो anxiety भी completely remove हो जाती है और साथो साथ stress remove होने का भी काम करता है फिर promote करता है आपके positive mood को कि आपका जो mood काफी अच्छा रहता है positive mood रहता है positive thinking रहती है उसके लिए भी यह hormone का proper amount में release होना जरूरी है फिर help in normal child birth कि जो vaginal delivery जो हम कहते है normal delivery जो कही जाती है उसके अंदर यह help करता है फिर appetite जो हमरी suppress करता है मतलब कि book जो है वो कई बार जो कम लगती है तो उसके करण यह होता है promote करता है milk ejection during the breast feeding period कि जब breast feeding period होता है तो उस वक proper milk secretion होना जरूरी है तो उसको भी promote करवाता है यह oxytocin hormone फिर help करता है reproduction by facilitate the sperm transportation की जो sperm जो होते हैं उनको आगे fallopian tube तेक पहुचने में और एक के साथ अच्छे से वो मिल पाए कि जो हम fertilization कहते हैं वो process अच्छे से हो पाए उसके लिए जो sperm का transportation होना जरूरी है तो वो भी अच्छे से करवाता है यह hormone तो उस तरह से reproduction में help करेगा यह hormone साथे साथ यह hormone को love hormone भी कहा जाता है because यह hormone जो है वो आपके जो अच्छे relationships होते है social bondings वगेरा जो होते कि आपके आसपस जो लोग उनके साथ आप अच्छे से रहते है कि proper social relationship पर अच्छे से बन कर रहते है social bonding आपका अच्छा रहते है तो यह सभी के लिए यह hormone का proper amount में release होना जरूरी है तो pitocin injection के अंदर इसका synthetic version जो है वो add किया हुआ होता है तो pitocin injection के हम basic use समझे तो सबसे पहले जो उसका basic use है हो है कि induce the labor कि labor induce करवाने के लिए and delivery by contraction in uterus during the childbirth कि जो vaginal childbirth कहते है या फिर जो normal vaginal delivery जो हम कहते है तो उसके लिए यह hormone का release होना जरूरी है पर किसी के अंदर समझे कि proper amount में यह hormone release ना हो और uterine contraction समझे कि नहीं हो रहे है तो उस वाक्त यह injection जो है वो patient को दिया जाता है कि जिससे आप labor जो है वो induce कर सके और labor pain जिससे ही start होगा तो delivery जो है वो आसान बन सकती है proper contraction हो सकते है होने के कारण uterus के अंदर जो vaginal childbirth जो है वो आसानी से हो पाता है फिर control करता है bleeding after the childbirth अब बच्चे के जनम होने के बाद जो bleeding होती है मधर के अंदर तो वो control करने के लिए भी यह injection का देना जरूरी बनता है और to induce an abortion कि जो कुछ ऐसे pregnancy complications है और abortion कराने की जरूरत पड़ी है as per the MTP Act कि जो हम जानते हैं कि Medical Termination of Pregnancy Act है 1971 Government of India के तो उसके act के according to जब आप abortion करवाते हैं तो वो abortion को भी induce करने के लिए कई बार यह injection को use किया जाता है तो यह है उसके तीन main basic use कि यह जो injection specially बनाया है इसे लिए है कि किसी को abortion करवाना है MTP की act according to child birth के बाद bleeding जो है वो control करनी है और labor induce करने के लिए यह injection जो है वो patient को लगाया जाता है तो अब आपके mind में सवाल यह होगा कि क्या यह injection सभी को देना जरूरी है या फिर does pitocin use in every labor कि सभी patient को यह pitocin use होता है तो उसका answer है no while post delivery to baby pitocin is not necessary for every patient कि जब delivery करवानी है तो उस वक्त सभी patient के लिए pitocin देना जरूरी नहीं है तो उसका reason भी हम जानेंगे तो it can be especially helpful for those who have developed an infection during the labor अब किसी को समझे कि infection हुआ है labor के दोरान और ऐसे patient के जिनका uterus जो हो हो चुका है weak अब uterus समझे कि weak हो जाता है तो वो अच्छे से contraction जो हो नहीं कर पाथा the uterus can become the weak and not able to produce contraction so difficulty in labor समझे कि अब ये uterus अच्छे से contraction नहीं कर पा रहा तो problem क्या होगा कि labor के अंदर जो प्रसव करवाते है उसमें difficulty होती है दिक्कत याती है तो उस वक्त ऐसे patient को injection जो हो दिया जाता है कि जिनको contraction नहीं हो रहे है अच्छे से या फिर infection के कारण uterus weak हो चुका है और वो अच्छे से contractions करवाने में जो है वो सफल नहीं हो पा रहा तो उस वक्त ये injection को जो हो दिया जाता है तो सभी patient को ज़रूरत नहीं कि जिनका आसान इसे समझा कि labor हो जाता है contraction भी automatically जो हमने आगे समझा उस तरह से proper उनके अंदर hormone release हुआ और proper naturally ही समझा कि contractions हो रहे तो उस वक्त ये injection देने की जरूरत नहीं रहती तो हिंदी में समझे तो क्या हर बार pitosin injection लगाना जरूरी है तो answer है Z नहीं ये हर बार लगाने की जरूरत नहीं होती सिर्फ ऐसे patient को लगाया जता है जिनके गरबासे में बच्चे को जनम देते समय संकूचन ना हो रहा हो कि contraction का मतलब होता है कि ये uterus के अंदर जो संकूचन होना जरूरी है अगर संकूचन होगे तो cervix और वहाँ से आगे वज़ए ना के तुरू जो वज़एनल डिलिवरी की जिसको हम नॉर्मल डिलिवरी कहते है वो आसनी से हो जाएगी पर कुछ ऐसे patient होते कि उनके अंदर य uterus जो है वो जो गरबास है है वो अच्छे से संकूचन नहीं कर पाता जिससे प्रसव करवाने में काफी दिक्कत आती है तो उस वक्त ये injection लगाने के बाद परियाप्त संकूचन होगा जिससे प्रसव जो है वो आसन बन सकती है कि जब patient के अंदर ये संकूचन ना हो पा रह हो नेचरली तो उस वक्त वो पेशन को ये injection देने से क्या होता है संकूचन होना स्टार्ट होता है और प्रसव आसन बन सकती है कि जिससे माता और सीसू जो है वो दोनों सलामत रहे तो ये है मेन कॉंसेप्ट जो है है पिटोसीन injection के बारे में तो अब समझना जरूरी है उसक कि एसा नहीं करना चाहिए कि हर बार आप सभी पेशन को पिटोसीन injection लगाते हैं जैसे अभी मैंने आपको बता है कि सिर्फ ऐसे ही पेशन के लिए यूज करना है कि जिनके अंदर यूटेराइन कॉंट्रेक्शन नेचरल ही नहीं हो रहा है अगर नेचरल ही कॉंट्रेक्श इसमें यूज करना है अगर यूज करते हैं तो कब यूज करना है तो use if complications during the vaginal delivery कि अगर आप vaginal delivery करवा रहा है और complications से तो उस वक्त ही use होता है अगर C section करवाते हैं तो उस वक्त ही injection के कोई जरूरत नहीं रहती use if no proper contraction during the labor कि use तब करना है कि पहला पहला use अब कब करोगे कि जब complications से vaginal area के दोरान कि जैसे मैंने आपको समझाए कि contraction नहीं हो रहा है uterus के अंदर संकुचन नहीं हो रहा है गरबा से का तो उसी वक्त देना है दूसरी condition use if no proper contraction during the labor तीसरा condition कि जो membrane होता है वो rupture हो चुका है कि preterm rupture कि proper 40 weeks या फिर उसके आसपास सी जो है plus और minus 1 हम consider करें तो उस वक्त जो है वो membrane जो होता है वो automatically rupture होता है पर preterm preterm मतलब कि समझे कि 35 weeks के आसपास समझे कि membrane जो है वो rupture हो चुका है और उस वक्त जो fluid है वो समझे कि कम हो रहा है कि जो पानी होता है जो हम कहते है normal language के अंदर वो जो है वो अब कम हो रहा है बच्चा अच्छे से movement नहीं कर रहा है और उस वक्त जरूरी है delivery करवाने की तो उस वक्त vaginal contractions करवाने के लिए और labor induced करवाने के लिए ये injection जो है वो फिर आप दे सकते है चौथी condition कि patient के अंदर rh factor related problem से rh problem जो कहे जाते है और maternal diabetes है मदर के अंदर तो उस वक्त भी आप use कर सकते है so this warning is control the use of this injection in all patients तो ये warnings और ये knowledge आपके पास होगा तो proper ये injection का सही उपयोग होगा वरना जिनको जरुवत ना हो उनको भी कई बार ये injection दे दिये जाते तो ये सा ना हो इसलिए ये proper information और knowledge जरूरी है तो समझते हों उसके dose के बारे में तो यहाँ पे जो dose है वो proper देना चाहिए और specially intravenous route से IV जो है वो ये injection जो है वो खास कर दिया जाता है और वो भी proper train हुए medical supervision या फिर proper जो train medical staff होता है उनके तुरू ही ये intravenous route से ये injection को जो है वो hospital के अंदर ही दिया जाता है ये खास समझे ये injection जो है सिर्फ hospital use के लिए होता है only for hospital use साथो साथ ये रहेगा rx only prescription based medications रहता है rx only रहता है तो proper carefully कि सिर्फ medical supervision के अंडर में ही ये injection को hospital के अंदर जो है train staff के द्वारा ही लगाया जाता है आगे भी जानेगे कि किस तरह से दे जाते हैं कि जो train nursing staff है वो उसको administer करते हैं और check करते रहते उसके dose को देते समय कि किस तरह से contractions जो हो रहे है uterus के अंदर कि pitocin is delivered through an IV in arms and nurse will gradually raise the liver कि जो nurse होगे वो दिरे दिरे उसका level जो है वो बढ़ाते जाएंगे और देखेंगे observe करेंगे साथ में कि किस तरह से contraction हो रहे है कि every 2-3 minutes जो check करेंगे कि contraction हो रहे है या नहीं फिर आप जानों कि आपके mind में question जरूर होना चाहिए कि उसके container के उपर तो intramuscular भी लिखाए कि for IV and intramuscular तो intramuscular injection तब दिया जाता है कि जब proper delivery हो जाती है कि child birth होने के बाद तो intramuscular injection administered and given after the delivery तो ये खास आपके पास knowledge and information होने चाहिए कि proper child delivery होने के बाद ही ये injection जो है वो दिया जाता है intramuscular और समझे कि अभी delivery नहीं हुई है और आपको सिर्फ contraction जो है वो करवाने है गरवासे में संकुछन लाना है तो उस वक्त intravenously ही ये injection दिया जाता है तो intravenously वो भी direct नहीं दिया जाता ये infusions के थुरू ये injection दिया जाता है तो क्या कर दें सबसे पहले वो समझे कि standard solution जो है वो infusion जो है वो बनाया जाता है infusion को use करके तो सबसे पहले आप यहाँ पे देखो अंदर जो है 1 ml जितना medication से और ये 1 ml के अंदर इसके total 10 unit जो है वो present होते है अब ये injection को चाहे normal saline के अंदर या फिर RL के अंदर जो है वो add किया जाता है तो अब क्या हुआ ये 1 ml का dilution हो गया ये 1000 ml के अंदर कि जो 10 units जो थे वो ये 1000 ml के अंदर अब आ गए कि चाहे आप 0.9% aqueous solution लोगे sodium chloride के जिसको हम कहते है normal saline solution या फिर आप जो use करेगे ये 1000 ml का RL तो मतलब ये होता है कि 1 ml जो है ये इसके अंदर administered हो जाए गर उसके बाद ही ये जो है वो standard solutions तयार होने के बाद ही इसमें से patient को जो है वो slowly IV infusion दिया जाता है और साथ ही observe किये जाते है उसके uterine contractions तो initial dose क्या रहेगा should be 0.5 to 1 milli unit per minute कि per minute आप इतना ही inject करेंगे कि इस तरह से proper dose patient के अंदर जाना चाहिए कि एक मिनिट के अंदर एक मिनिट के अंदर 0.5 से लेकर 1 milli unit जितना ही medications patient के अंदर जाए उस तरह से कि equal to 3 to 6 ml of the dilute oxytocin solution पर और कि जो आपने dilute solution जो बनाया वो at least 3 to 6 ml जितना जाएगा तो हम consider कर पाएंगे कि patient के अंदर 0.5 से लेकर 1 milli unit जितना जो है वो ये medications उसके body के अंदर जा रहा है और साथ उसाथ regular observe किये जाते है कि जिससे आपको जो है वो पता चले कि contraction हो रहा है या नहीं फिर आप समझते उसकी price के बारे में तो pitocin injection की जो price है कि जो Pfizer का है oxytocin injection तो उसकी price अभी आप देखोगे तो around 20 रूपीज है और एक ampule के कि ये जो आप एक ampule समझो की prescribe करते है और आप purchase करते है store से तो अभी at least 20 रूपीज के आसपास है कि जब ये lecture हमारा publish हो रहा है 11 अगस्ट 2021 के according to है कि अगर आप ये वीडियो 2 साल के बाद समझो के देखते है या फिर 5 साल के बाद देखते है तो उस वक्त सायद ये price जो है वो change हो सकती है तो ये थे latest price according to कि जिस दिन हमारा ये lecture publish हुआ है 11 अगस्ट 2021 का ये price है अब समझते हैं उसके side effect कि ये injection के side effects क्या होते है कि इसलिए मैंने कहा कि सभी patient को ये लगाने की जरूरत नहीं होती सिर्फ ऐसे ही patient की जिनके अंदर uterine contraction नहीं हो पा रहे है और ऐसी condition है कि membrane rupture है premature child delivery सायद हो रही है तो ऐसे condition में और तौब कि जब आप vaginal delivery करवाना चाहते है उसी वक्त ये injection use किया जाता है तो side effect क्या हो सकते है कि redness हो सकती है या फिर irritation हो सकता है injection के side के उपर कि अगर आप समझे कि intramuscular injection दे रहे है और वो भी after delivery कि जो हमने सीखा कि after delivery especially bleeding control करने के लिए ये injection को दिया जाता है तो उस वक्त जे उस injection side पे जहाँ पे दिया होगा तो वहाँ पे patient को redness हो जाएगे या फिर irritation होगा injection के side उपर same समझे कि IV भी दिया जाएगा तो भी थोड़ा बहुत redness या irritation हो सकता है पर उस वक्त जो dilution हो जाता है कि 1 ml जितना ampoule 1000 ml के अंदर already जे हो dilute हो जाता है RL या फिर NS के अंदर तो उसके करण क्या होता है dilution होने के करण irritation कम होता है पर समझे कि IM दिया जाता है तो उस वक्त ये side effect डेवलप होती है तो प्रिफर ये IV ही ज्यादा देते है कि जिससे ये एक problem को solve कर सके फिर loss of appetite होना कई बार कि भूख कम लगे पेशन को nausea जैसा फिल हो सकता है और उसके करण vomiting हो जाना cramping जैसा होना कि stomach के अंदर cramps हो सकते है आपको stomach pain होना या फिर body के दुसरे कुछ parts में भी cramps हो सकते है runny nose जैसे condition कई बार produce होती है skin के उपर आपको racist जैसा हो सकता है फिर ये जो है वो उसके normal side effects जो है वो हम कहे सकते कि ये normal के समझे कि ये side effects जो है वो कई बार normal और common कहे जाते है pitosin injection के और समझे कि higher dose में दिया जाए तो ये conditions और ज्यादा खराब हो सकते है तो उसके contraindications हम समझते है तो contraindications में सबसे पहला ये है कि previous C section समझे कि किया हुआ है कि ये समझे कि आपका second child birth है और first child birth के दोरान समझे कि C section किया गया था तो second delivery के दोरान ये injection use नहीं किया जाता कि अगर first delivery C section से हुई है तो ऐसे patient को नहीं लगाना चाहिए कि जिनको previous ऐसी history को उनको C section से जो है वो child birth जो है वो करवाया है second grand multiparity जिसका मतलब ये होता है कि पांच या फिर उससे ज्यादा जो है वो delivery हो चाहिए कि मदर जो है माता की पांच delivery हो चुकी है या फिर पांच से भी ज़्यादा delivery होई है तो ऐसे condition में ये injection को use नहीं करना जाए तो इसलिए जरूरी है कि patient के history भी जानना जरूरी है तेसरे condition माल पोजिशन माल पोजिशन मतलब कि यहाँ पे ये जो आप तीन डायाग्राम देख रहे है कि ये वाला एक first ये वाला second और ये third number तो आप तीनों के अंदर आप देखो कि जो बच्चे की जो position है वो गरबा से के अंदर continuously अलग-अलग position आपको देखने को मिलते हैं कि जिसको हम कहते हैं माल presentation of fetus कि जो fetus हैं वो continuously ऐसे positions में जा रहा है कि especially normal delivery के रिए जरूरी होता है इस तरह से कि healthy placenta और ये जो head होता है वो cervix के पास जो होता है तो आसानी से जो है वो normal vaginal जो delivery जो हम कहते हैं हो पाती है पर समझो कि इस तरह की condition है कि head जो है वो proper position पे नहीं है बच्चे के अंदर mal presentation मतलब कि इस तरह से अलग-अलग positions देखने को मिल रहे है कि जो ultra sound से पता चलता है तो ऐसे condition में ये injection को use नहीं करना चाहिए तीसरी condition एक और देखे तो fatal distress की जो condition है कि इसी condition के proper मदर जो है वो tolerate नहीं कर पाती या फिर इस तरह की condition है कि ये injection जो है वो suitable नहीं हो रहा है तो use करना नहीं करने चाहिए high blood pressure का patient है कि present के अंदर already blood pressure high है तो उस वाग कि labor के दौरान समझे कि blood pressure high है तो भी use नहीं करना चाहिए या फिर continuous जो history थी patient की maternal history और उसके दौरान blood pressure high है तो भी ये injection contraindication में आएगा placenta previa मतलब कि ये आप healthy placenta देख रहे है कि यहाँ पे properly ये जो placenta की जो umbilical cord जो हम कहते है और ये placenta proper जो है वो attach है पर समझे कि इस तरह से है placenta previa के अंदर ऐसी condition produce हो जाती है तो समझे कि इस type की condition आपको देखने को मिलती है ultrasound के दौरान तो भी ये injection को use नहीं किया जाता और pregnancy with more than one fetus के uterus के अंदर आप जब देखते हैं कि एक से ज्यादा fetus जो है develop हो रहा है कि जिसको कई बार हम कहते है twins कहते हैं कि twins से है या फिर उससे भी ज्यादा fetus के एक से ज्यादा fetus है uterus के अंदर तो उस वक्त भी ये injection को use नहीं किया जाता तो ये था हमारा special video lecture about the oxytocin injection और हमने जाना pitocin injection के बारे में तो DCs and medicines related जो lecture उनके PDF, PPTs, video lecture सभी एकसेस करिए affordable price के अंदर farmerox के आप उपर तो download करिए farmerox कि जो आपको मिल जाएगे google play store पे and app store पे कोई भी दिक्कत हो तो ये number पे whatsapp करके query solve कर सकते हैं join करिए study material, test series and video lecture के लिए farmerox के आप उपर android user android app डाउनलोड करे iphone user app store से link आपको description box में मिल जाएगे so good luck and all the best